हलो गुद मॉर्निंग एवरीवन हाव यू आई होप यू विल बी फाइन अट यू हूम जहां से मैंने छोड़ा था वहीं से स्टार्ट कर रहा हूं एक बार रिकॉल करा देता हूं लीस्ट काउंट मैंने बताया था फिर उसके बाद सिग्निफिकेंट फिगर बताए थे तो वहीं से हम आज शुरुत करते हैं how significant figure means इन्सिग्निफिकेंट फिगर इन्सिग्निफिकेंट डिजिट तो बीडॉप दाट अंडरलाइन डिजिट इन दिस केस इस मोर देन फाइव एंड इस लेफ्ट अंचेंड इस लेटर इस लेस जैसे अगर पाई की वैल्यू 3.14 हम दो डिजिट तक कंसीडर करते हैं और उसके बाद अगर हम उसे कंसीडर करेंगे तो वो इंसिग्निफिकेंट फिगर हो जाएगाap इंसिग्निफिकेंट का मुदब जो हमें चाहिए 3.14 ता वहां पर हमें इन सिग्निफिकेंट फिगर कितने हैं 3 अब बात करते हैं इव दा प्रसीडिंग डिजिट इज इवन दा इंसिग्निफिकेंट डिजिट इस सिंप्लिटी ड्रॉप यह पहले परेग्राफ पढ़ रहा हूं मैं आपके लिए इस इस फर्स परेग्राफ ओके यह वाला इव दा प्रसीडिंग डिजिट इस इवन दा इंसिग्निफिकेंट डिजिट इस सिंप्ली ड्रॉप और इट इस और प्रसीडिंग डिजिट इस रेज़ बाई वन सबोस कीजिए तो पॉइंट सैविन फॉर फाइव है अगर कोई नंबर आउड है लास्ट वाला इंसिग्निफिकेंट फिगर में तो अगर इसको अगर हम थ्री में चेंज करेंगे तो वो नंबर रिमूव हो जाएगा यानि इनसिग्निफिकेंट हो जाएगा ठीक है अन दा अधर हैंद दा नंबर टू पॉइंट सैविन थ्री फाइव राउंड ओफ टू थ्री सिग्निफिकेंट फिगर बिकम फिगर्स बिकम टू पॉइंट सैविन फॉर यानि फाइव का राउंड ओफ किया तो थ्री को हमने फॉर में कनवर्ट कर लिया ठीक है बट यहाँ पर क्या था एवन ओड था ओड और इवन तो पॉइंट के बाद टू सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ लास्ट वाली डिजिट देगी है थ्री को तो यहाँ ओड है तो ओड के हमने क्या बनाना है इवन बनाना है और इवन का इवन रहने देना है यैसे 2.74 है तो फाइव को रुमूव कर दिया ओके तो दिस इस दा प्रिसीडिंग डिजिट इन इवन और अड्स नमबर ओके इन अनी इन्वाल्ड और कॉंप्लेक्स मुल्टिपल स्टैप कैल्कुलेशन यूशूद रिटेन इट्स इंटर्मीडिट स्टैप आपको यह कैल्कुलेशन स्टैप में माइंड करना होगा कि यह कैसे होता है इसको राउंड ओफ करेंगे तो क्या होगा और 99 का क्या हो जाएगा 3 इन्टू 10 डिटू पावर 8 मीटर पर सेकिंड विज इस ओफन इंप्लॉइड इन कम्पुटिशन कम्पुटिशन में नुमेरिकल में हम बहुत यूज करते हैं और दा फॉर्मला लाइक 2 पाई इन टी यह टी इस गस्टू 2 पाई अंडरूट L अपॉन जी है वा लार्ज इन्फानाइट नमबर यह क्या है पाई को तो आपको मालिमी है कि 3.1415926 is known as a large number of significant figure यहनी significant figure मतलब terminated digit नहीं है तो इसको हम कैसे ले सकते हैं 3.142 और या 3.14 4 pi with a limited number of significant figure as required in specified cases so students यह कुछ numericals हैं जो आपको करने होंगे ठीक है this is the numericals और मैं next topic प्यार रहा हूं rules for determining the uncertainty in the result of arithmetic calculation the rules of determining the uncertainty of error in the number measured in quantity arithmetic operation में क्या करते हैं जैसे if the length and the breadth of a thin recto angular sheet is measured to be 16.2 cm and 10.1 cm there are some significant figures suppose कीजए L को हमने क्या कर दिया 6.2 plus minus 0.1 हमने एक इसमें add कर दिया add कर दिया और subtract कर दिया 16.2 cm तो इसका अगर हम निकालेंगे तो कितना हो गया 0.6% similarly the breadth b can be written as 10.1 plus minus 0.1 cm तो अब इसका 10 का 0.1 कितना हो गया 1% हो गया then the error of product of two or more experimental value value using combination of error rules क्या है bread कितना हो गया 1.63 इंटू दूनों को length into bread कर दिया product कर दिया plus दूनों की percentage को plus कर दिया और minus कर दिया तो 163.62 cm2 प्लस माइनस 1.6 % अगर हम उसको plus करेंगे और minus करेंगे इसका percentage निकाल लिया हमने तो वह आ गया है 2.6 cm2 163.62 प्लस माइनस 2.6 cm2 तो final result आपका क्या आ जाएगा अब 2.6 को हम क्या कर लेंगे round off कर लेंगे तो 164 ऐसे ही यहां 163.62 इसको भी हमने round off कर लिया 164 आ गया प्लस माइनस 3 आ गया here 3 cm2 is uncertainty or error अब यहां पर 3 क्या है यहां पर uncertainty या error है in the estimation of area of rectangular sheet किसकी area of rectangular sheet की अगर हम area निकालेंगे तब now second if a set of experimental data is specified to n significant figure यहां मालीजे कोई n number of data है result obtained by combining the data will also valid to the significant figure या अगर आप सोच यहां को mean निकालना है या class interval निकालना है तो कैसे निकालेंगे if data are subtracted the number of significant figure can be reduces अगर हमने data ही subtracted करना शुरू कर दिया तो number of significant figures reduce होना शुरू हो जाएंगे तो ऐसे मैं क्या करें देखते हैं now example for example 12.9 gram minus 7.06 gram both specified दौनों में 3 significant figure हैं 5.84 gram but only 5.8 तो अगर अगर अपसका minus किया हम तो इसकी जो value आई 5.84 gram आई but only as हम इसको क्या बोलेंगे 5.8 gram as uncertainties in subtraction or addition combine in a different fashion smallest number of decimal places rather than the number of significant figure in any number added or subtracted यानि कहने का मतलब या है कि जब हम add or subtract करते हैं और हमारे पास 3 significant figure आते हैं point के बाद तो हम एक को ignore करते हैं only हम यह तो इन बोलेंगे कि 5.84 gram है हम बोलेंगे उसको 5.8 gram only now third point the relative error of a value of a number specified figures depends only but not on the number itself suppose कीजिए example accuracy in measurement of mass 1.02 gram is plus minus 0.02 gram accuracy मतलब 0.01 gram को अगर हम add कर देंगे किसमें 1.20 gram में तो accuracy ज़्यादा आएगी whereas another measurement 9.89 is also accurate to plus minus 0.01 gram the relative error के आ जाएगा यानि value वही है कि delta a upon a यानि जो mean value delta a upon a in 200 तो यानि प्लस 1 का plus minus 1 percentage से मिले relative error तो ऐसे ही relative error का क्या जाएगा यानि delta अपन जो actual value in 200 यानि 0.1% finally remember the intermediate result in a multiple step तो ये आपको एक numerical से ही पता लग पाएगा जो की एक calculated value है okay so these are the concept जो रहे गया थोड़ा सा तो I think आपको सौंज में आ गया होगा and if we have any confusion then tomorrow will be a class और ठीक है तोमारो के आज ही class है so thank you very much बढ़ा है जोड़ा है जोड़ा हुआ है